हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं संकेत, आपका अपना फाइनेंशियल एडवाइज़र। मैं लाइफ इंश्योरेंस, हेल्थ इंश्योरेंस और म्यूचुअल फंड्स में अपनी एडवाइजरी सर्विसेज प्रोवाइड करता हूं। अगर आपका कोई भी इन्वेस्टमेंट रिलेटेड क्वेश्चन है या आप मुझसे कुछ भी पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में बताइए, मैं आप सबको रिप्लाई ज़रूर करूंगा। मेरी आप सबसे एक रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में बेल बटन को भी दबा दीजिए। मैं आपके लिए इन्वेस्टमेंट रिलेटेड वीडियोस लाता रहूँगा। ये है मिस्टर अरविंद, आप ही की तरह एक इन्वेस्टर हैं और मेरी वीडियोस देखते रहते हैं। अरविंद जी एक दिन मुझसे पूछते हैं, संकेत जी मुझे ऐसी कोई स्कीम बताइए जिसमें इन्वेस्टमेंट करना बिल्कुल सेफ हो, रिटर्न भी गारंटेड मिले और मैं एक छोटे से अमाउंट से भी इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकूं, और साथ ही साथ सरकार इन सब चीज़ की भी गारंटी ले कि मेरी इन्वेस्टमेंट सेफ रहेगी और रिटर्न भी गारंटेड रहेगा। ऐसी कोई स्कीम हो तो बताइए। तब मैंने अरविंद जी को बताया एक स्कीम है जिसमें आपकी इन्वेस्टमेंट बिल्कुल सेफ रहेगी, रिटर्न भी गारंटेड रहेगा, यानी आपको पहले से ही पता होगा आपको कब और कितना पैसा मिलना है मैच्योरिटी पे। आप सौ रुपये से भी अपनी इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हैं और सरकार की भी इसमें गारंटी रहेगी कि आपकी इन्वेस्टमेंट सेफ है और रिटर्न भी आपको गारंटेड मिलेगा। और ये इन्वेस्टमेंट है पोस्ट ऑफिस की रिकरिंग डिपॉजिट स्कीम, इसको हम post office RD scheme भी कहते हैं। उसके बाद अरविंद जी मुझसे पूछते हैं, कुछ बताइए पोस्ट ऑफिस के RD स्कीम के बारे में क्या है और ये कैसे काम करती है। तब मैंने अरविंद जी को बताया पोस्ट ऑफिस की RD स्कीम में आपको एक फिक्स्ड अमाउंट हर महीने जमा करना होता है होता है RD अकाउंट में। ऐसा आपको पाँच साल तक करना होगा। पाँच साल पूरे हो जाने के बाद आपको आपका मैच्योरिटी अमाउंट मिल जाएगा। उस मैच्योरिटी अमाउंट में आपका डिपॉजिट अमाउंट होगा और इंटरेस्ट अमाउंट होगा। पाँच साल पूरे हो जाने के बाद आप इसको आगे पाँच साल के लिए भी एक्सटेंड कर सकते हैं। अगर आपका एक्सपीरियंस अच्छा रहा है, आप सेफ इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं और रिटर्न भी अगर आपको सही मिल रहा है, इंटरेस्ट रेट भी सही है, तो आप अगले पाँच साल के लिए भी इसको एक्सटेंड कर सकते हैं। उसके बाद अरविंद जी मुझसे पूछते हैं कि क्या मैं अपने बच्चों के नाम से RD अकाउंट ओपन कर सकता हूं। तब मैंने उनको बताया, देखिए RD अकाउंट ओपन करने के लिए कोई भी एज लिमिट नहीं है, किसी भी एज के व्यक्ति के नाम से RD अकाउंट ओपन हो सकता है पोस्ट ऑफिस में। हालांकि अगर आपके बच्चों की एज दस साल से कम है तो जब आप अकाउंट ओपन करेंगे, अकाउंट ओपन तो होगा उनके नाम से, लेकिन जब गार्जियन का नाम पूछा जाएगा तो वहाँ पे पेरेंट्स का नाम लिखा जाएगा गार्जियन की लिस्ट में। उसके बाद अरविंद जी मुझसे पूछते हैं कि मुझे पोस्ट ऑफिस की RD स्कीम में कितना पैसा इन्वेस्ट करना चाहिए। तब मैंने उनको बताया, देखिए अरविंद जी, ये डिपेंड करता है आपके पॉकेट पे, फाइनेंशियल गोल पे और रिस्क प्रोफाइल पे।
मिनिमम डिपॉजिट लिमिट इसमें सौ रुपये पर मंथ है और मैक्सिमम की कोई लिमिट नहीं है। आप सौ रुपये, पाँच सौ रुपये, हज़ार रुपये, पाँच हज़ार रुपये, दस हज़ार रुपये या उससे ज़्यादा अमाउंट भी पर मंथ डिपॉजिट कर सकते हैं और ये फिक्स अमाउंट रहेगा। अगर आप सौ रुपये की RD करना चाहते हैं तो आपको हर महीने सौ रुपये जमा करना होगा। अगर आप दस हज़ार रुपये की RD करना चाहते हैं तो आपको हर महीने दस हज़ार रुपये जमा करना होगा RD अकाउंट में। आप जितनी चाहें उतनी RD अकाउंट ओपन कर सकते हैं। आप एक RD, दो RD, पाँच RD, दस RD, जितनी चाहें उतनी RD अकाउंट ओपन कर सकते हैं। अलग अलग फाइनेंशियल गोल्स के हिसाब से भी आप नंबर नंबर ऑफ RDs ओपन कर सकते हैं। मान लीजिए आपके पांच फाइनेंशियल गोल हैं तो आपने हर फाइनेंशियल गोल के लिए अलग अलग RD भी ओपन कर सकते हैं। उसके बाद अरविंद जी पूछते हैं कि इस समय इंटरेस्ट रेट कितना मिल रहा है RD स्कीम पे पोस्ट ऑफिस की। तब मैंने उनको बताया कि इस समय जो कि आज डेट है 28 मई 2021, आज की डेट में 5.8% का इंटरेस्ट रेट मिल रहा है पोस्ट ऑफिस की RD स्कीम में। और अगर आप इस समय RD स्कीम में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो ये 5.8% आपके लिए फिक्स हो जाएगा आने वाले पाँच साल के लिए। अगर इंटरेस्ट रेट इससे कम होता है या बढ़ता है तब भी आपके लिए 5.8% फिक्स रहेगा आने वाले पाँच साल के लिए। अगर आप इसको आगे एक्सटेंड करते हैं पाँच साल के बाद, तब जो उस समय जो इंटरेस्ट रेट चल रहा होगा वो आपके लिए माना जाएगा। उसके बाद अरविंद जी पूछते हैं कि पोस्ट ऑफिस के RD स्कीम में कुछ टैक्स बेनिफिट मिलेगा या नहीं मिलेगा। तब मैंने उनको बताया देखिए एटीसी में आपको कोई भी टैक्स बेनिफिट नहीं मिलेगा, इंटरेस्ट इनकम जो होगी वो भी फुली टैक्सेबल होगी, टी हालांकि टीडीएस आपका नहीं काटा जाएगा और डिपॉजिट अमाउंट पे भी आपको कोई टैक्स नहीं देना होगा। कुल मिला के कुछ ज़्यादा फ़ायदा नहीं मिलता यहाँ पे टैक्स बेनिफिट में अगर आप RD स्कीम में इन्वेस्ट करते हैं। उसके बाद अरविंद जी पूछते हैं, मान लो अगर मुझे कुछ फाइनेंशियल इमरजेंसी आ जाती है तो क्या मैं बीच में ही अपनी स्कीम को बंद कर सकता हूँ या पैसा निकाल सकता हूँ? तब मैंने उनको बताया देखिए आप फाइनेंशियल इमरजेंसी के टाइम पे आप अपना पैसा बीच में निकाल भी सकते हैं और इस स्कीम को बीच में बंद भी कर सकते हैं। पहले बात करते हैं प्रीमैच्योर विड्रॉल की, यानी अगर बीच में पैसे की ज़रूरत पड़ती है तो आप निकाल भी सकते हैं। तो यहाँ पे आप पहले साल तो अपना पैसा नहीं निकाल पाएंगे, लेकिन एक साल पूरे होने के बाद आप जब चाहो तब अपना प्रीमैच्योर विड्रॉल यानी बीच में से पैसा निकाल सकते हैं, जिसमें 50% इसमें मैक्सिमम आप 50% ही पैसा निकाल पाओगे, जो भी आपका बैलेंस है उसका 50%। और अगर आप बंद ही करना चाहते हो इसको तो आप तीन साल पूरे होने के बाद जब चाहो इसको बंद कर सकते हो और अपना पैसा वापस ले सकते हो। उसके बाद अरविंद जी पूछते हैं कि मुझे थोड़ा सा बताइए कि भैया अगर मैं इन्वेस्ट करता हूँ RD स्कीम में पोस्ट ऑफिस की तो मुझे कितना इंटरेस्ट मिलेगा, मैच्योरिटी अमाउंट कितनी मिलेगी, थोड़ा सा डिटेल में उसके बारे में बताइए। तब मैंने उनके सामने ये टेबल रखी, इसमें मैंने उनको बताया कि अगर आप सौ रुपये की RD करते हैं पोस्ट ऑफिस की RD स्कीम में, तो आपको टोटल रिटर्न मिलेगा six thousand six thousand nine hundred sixty nine, जिसमें लगभग नौ सौ सत्तर रुपये आपको इंटरेस्ट है मिलेगा। अगर आप पाँच सौ रुपये की RD करते हैं तो आपको चौंतीस हज़ार आठ सौ रुपये के आसपास अमाउंट मिलेगा, जिसमें चार हज़ार आठ सौ रुपये आपका टोटल इंटरेस्ट है। अगर आप हज़ार रुपये की RD करते हैं पाँच साल के लिए तो आपको टोटल रिटर्न मिलेगा लगभग सत्तर हज़ार रुपये का, जिसमें लगभग नौ दस हज़ार रुपये का आपका इंटरेस्ट अमाउंट रहेगा। अगर आप दो हज़ार रुपये की RD करते हैं पाँच साल के लिए पोस्ट ऑफिस की RD स्कीम में, तो आपको लगभग एक lakh one lakh thirty nine thousand rupees मिलेंगे, जिसमें नाइनटीन थाउजेंड के आसपास आपका टोटल इंटरेस्ट अमाउंट है। और अगर आप तीन हज़ार रुपये की मंथली RD करते हैं पोस्ट ऑफिस की RD स्कीम में, तो आपको मैच्योरिटी पे मिलेगा two lakh nine thousand rupees, जिसमें जिसमें उनतीस हज़ार रुपये आपका इंटरेस्ट इनकम है। अगर आप चार हज़ार रुपये की मंथली RD करते हैं पाँच साल के लिए तो आपको टोटल रिटर्न मिलेगा two lakh seventy eight thousand seven hundred rupees, जिसमें thirty eight thousand seven hundred rupees के आसपास आपका टोटल इंटरेस्ट रहेगा। और अगर आप पाँच हज़ार रुपये की RD करना चाहते हैं करते हैं तो आपको टोटल रिटर्न यानी टोटल मैच्योरिटी जो मिलेगी वो होगी three lakh forty eight thousand rupees की, जिसमें फोर्टी एट थाउजेंड रुपीज़ आपका टोटल इंटरेस्ट है। उसके बाद अरविंद जी मुझसे पूछते हैं कि अगर वो एक्सटेंड करना चाहते हैं पाँच साल के बाद तो कितना मिलेगा। तब मैंने उनको बताया कि अगर 5.8 परसेंट ही रहता है, हालांकि चेंज होने के चांसेस ज़्यादा हैं, कम भी हो सकता है ज़्यादा भी हो सकता है, लेकिन अगर सेम रहता है 5.8 परसेंट तो उनके सामने मैंने ये टेबल रखी कि अगर वो सौ रुपये की RD करते हैं पाँच साल के लिए और तो उनको टोटल मैच्योरिटी मिलेगा सोलह हज़ार दो सौ चौंसठ रुपये, जिसमें टोटल इंटरेस्ट है चार हज़ार दो सौ चौंसठ रुपये का। अब अरविंद जी ने कहा कि भैया आपने मुझे पिछले पाँच साल वाले में बताया कि मुझे सौ रुपये की RD करता हूँ पाँच साल पे तो टोटल रिटर्न मिलता है लगभग सात हज़ार रुपये का, तो इस हिसाब से दस साल की RD पे मुझे मिलना चाहिए लगभग चौदह हज़ार रुपये, और आप कह रहे हो कि मुझे मिल मिलेगा सोलह हज़ार रुपये, इतना डिफरेंस क्यों? कायदे में तो चौदह हज़ार रुपये होने चाहिए थे और आप यहाँ पे बता रहे हो ज़्यादा बता रहे हो आप सोलह हज़ार दो सौ चौंसठ रुपये, ऐसा क्यों? तब मैंने उनको बताया क्योंकि आपने अपना पैसा पाँच साल के बाद विड्रॉ नहीं किया था, आपने उसे इन्वेस्ट रखा RD स्कीम में, तो जो पहले पाँच साल का जो आपने पैसा डिपॉजिट किया, मतलब पहले पाँच साल का जो आपका पैसा है टोटल अमाउंट, जिसमें डिपॉजिट अमाउंट और इंटरेस्ट अमाउंट है, उस पर आने वाले पाँच साल पे भी आपको कंपाउंडिंग इंटरेस्ट मिलता रहेगा क्वार्टरली जो होता है। तो उस वजह से आपको यहाँ पे डबल के हिसाब से नहीं देखा जाएगा, यहाँ पे कंपाउंडिंग के हिसाब से देखा जाएगा, इसलिए आपको यहाँ पे चौदह हज़ार नहीं सोलह हज़ार रुपये मिलेगा। ऐसे ही अगर आप पाँच सौ रुपये की RD करते हैं दस साल के लिए तो आपको मैच्योरिटी मिलेगा eighty one thousand three hundred rupees का, जिसमें ट्वेंटी वन थाउजेंड तीन सौ रुपये आपका टोटल इंटरेस्ट है। ऐसे ही अगर आप हज़ार रुपये की RD करते हैं दस साल के लिए तो आपको मैच्योरिटी पे मिलेगा एक लाख बासठ हज़ार छः सौ रुपये, जिसमें बयालीस हज़ार छः सौ रुपये आपका टोटल इंटरेस्ट है। अगर आप दो हज़ार रुपये की मंथली RD करते हैं पोस्ट ऑफिस में दस साल के लिए तो आपको तीन लाख पच्चीस हज़ार दो सौ पचानवे रुपये मिलेगा मैच्योरिटी पे, जिसमें पिचासी हज़ार दो सौ पचानवे रुपये आपका टोटल इंटरेस्ट है। अगर आप तीन हज़ार रुपये की RD करते हैं दस साल के लिए पोस्ट ऑफिस में तो आपको मैच्योरिटी अमाउंट मिलेगा लगभग four lakh eighty seven, four lakh eighty eight thousand rupees और टोटल इंटरेस्ट आपको जो मिलेगा वो हो जाता है एक लाख अट्ठाईस हज़ार रुपये के आसपास। वहीं अगर आप चार हज़ार रुपये की RD करते हैं दस साल के लिए तो आपको मैच्योरिटी पे मिलेगा छः लाख पचास हज़ार पाँच सौ नब्बे रुपये और जिसमें एक लाख सत्तर हज़ार पाँच सौ रुपये आपका इंटरेस्ट अमाउंट है। और अगर आप पाँच हज़ार रुपये की RD करते हैं दस साल के लिए तो आपको मैच्योरिटी पे मिलेगा आठ लाख तेरह हज़ार रुपये, जिसमें दो लाख तेरह हज़ार रुपये आपका इंटरेस्ट अमाउंट है। उसके बाद अरविंद जी मुझसे सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन पूछते हैं कि क्या RD स्कीम में इन्वेस्टमेंट करना मेरे लिए सही है या नहीं। तब मैंने उनको बोला कि देखिए अरविंद जी, RD स्कीम उन लोगों के लिए ज़्यादा फ़ायदेमंद है जो बिल्कुल भी रिस्क नहीं लेना चाहते, जिनको रिटर्न भी गारंटेड चाहिए, वो लोग ज़्यादा प्रेफर करते हैं RD स्कीम में, या फिर वो लोग करते हैं जो फाइनेंशियली वीक हैं बट अवेयर हैं, वो इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं लेकिन उनके पास ज़्यादा बजट नहीं है। जो लो बजट वाले हैं वो भी इसमें RD स्कीम में कर सकते हैं, क्योंकि मैंने आपको जैसे बताया कि आप मिनिमम सौ रुपये से स्टार्ट कर सकते हैं। अब किसी इंसान की सेविंग्स ज़्यादा नहीं है लेकिन वो अवेयर है इन्वेस्टमेंट्स को लेके, तो वो अपनी RD स्कीम में भी कर सकता है। सौ रुपये की कर ली, दो सौ की कर ली, पाँच सौ रुपये की कर ली, हज़ार रुपये की कर ली। और अगर आप वेल्थ क्रिएट करना चाहते हैं, अच्छा रिटर्न चाहते हैं, तो आप इक्विटी म्यूचुअल फंड्स में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। मुझे उम्मीद है आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी, और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो please like, comment and share भी कर दीजिए। और अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में बेल बटन को भी दबा दीजिए। मैं आपके लिए इन्वेस्टमेंट रिलेटेड वीडियोस लाता रहूँगा। Thank you so much, have a nice day, bye bye.